अब इतने लंबे गैप में आपको जो बच्चे को न्यूटिशन देना है वो बहुत अच्छे तरीके से देना है जिसे कि बच्चा भी एनर्जाटिक फील करें और आपको भी दिन बन की एनर्जी मिलती रहें हेलो फैमली नमश्कार रोहिक बड़ फिट से हाजर हो गई हूं आप सब के लिए एक हेलफुल वीडियो लेकर तो आज के इस वीडियो में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आज के वीडियो का टॉपिक होने वाला है कि गर्वती महिला को सुबह उठते ही सबसे पहले चार ऐसे काम जो जरूर करने चाहिए अगर ये चीज़े आपने कर ली ना तो आपकी प्रेग्नेंसी बिल्कुल हेल्दी रहेगी बच्चे का बिकास अच्छी से होगा बच्चे का बजन अच्छी तरीके से बढ़ेगा तो वीडियो आपके लिए बहुत यदे हेलफुल है आज का वीडियो जैसे कि फ्रेग्नेंसी के टाइम आप जो भी करती है उसका सीधा असर घर में बच्चे पर पढ़ता है है ना तो प्रेग्नेंसी के टाइम आपको जो भी करना चाहिए बहुत अच्छा अच्छा करना चाहिए जैसे कि बच्चे पर भी अच्छा अच्छा तोइलेट में बाद में जाना हैं पहले आपको एक glaz गुणगुना पानी है ठीक हलका गुणगुना पानि में लीज़े उस में चाहें तो आप एक चमस शहद भी डाल सकते हैं और बढ़े इस पानी पानी paनी को पीना है पहले अराम बिना ब्रश के बिना कुछ भी करे पानी पीना है हलका गुन-गुना अब आप सोच रहे होंगे इससे क्या होगा तो मैं बताती हूँ क्या होगा आपकी कप्स की दिक्रक खतम हो जाएगा आपका डाइजिसन सिस्टम सही रहेगा और आपका ब्लड सर्कुलेशन भी बहुत अ अज़े पाइगा जो उखता समझा है डात में लेकिन वह डंबा अगेप हो जाता है चे तंगे सारे घंटे हो जाते हैं अब आप शोते हैं आपको खानी पीनी की जरौत नहीं होती है त्रहुत में लेकिन बच्य के साथ डनते बच्चे को हमेशा nutrition की जरुवत पढ़ती रहती है अब इतने लंबे गैप में आपको जो बच्चे को nutrition देना है बहुत अच्छे तरीके से देना है जिसे कि बच्चा भी energetic फील करें और आपको भी दिनबन की energy मिलती रहे उसके लिए 8 घंटे के बाद जो आप breakfast करेंगी सुब बहुत ही अच्छा आपको लेना है ऐसा लेना है जिससे आपका अच्छे दरीके से पेट भर जाए और आपको काफी सारे nutrition एक बार में ही मिल जाए मतलब की calorie के मात्रा आपको जाद से जादा मिल सके तो फ्रेंट सबसे पहला इसके लिए option है कि आप भीगे हुए बादाम ल आप सबसे पहले कुछ भीगे हुए बादाम ले सकती है अब दूसरा option है अगर आपको बादाम पसंद नहीं आप नहीं खाना चाहती है तो आप भीगे हुए चने भी ले सकती है उसकी जगह सुबह उठते ही आपको खाना है एक मुठी चने आप रातम भीगों कर डाल कि आप उनको खाईए बहुत ज़्यदा टेस्टी लगते हैं मैं डेली खाती हूं इसे अच्छा खासा आपको प्रोटीन मिलता है फाइवर मिलता है और साथ में आपकी भूख भी बढ़ती है तो चने को आप डेली खा सकते हैं इसके बाद एक और option है जैसे कि प्रेडिंसी किसमिस आप रात में भिगो कर डाल दीजिए बड़े वाले किसमिस है तो आप 5-6 किसमिस रात में भिगो कर डाल दीजिए सुबह उस किसमिस को आप चबा कर खाईए और जो उसका पानी है आप उसको भी पी सकती है उससे आपको बहुत ज़दा फाइदे मिलेंगे तो जिस करांभा घ्रोटी आपका मन करें घ्रोटी करों। तो नहीं informations सब्सक्रांदी में अजिने सब्सक्तित आपके का है अध्रा ते धराविक का मन कनानी तरह सकते हैं। पके हरुथे के ही खाना चाहिए साथ में आप दो बॉयल्ड एग ले सकती है जैसे आपने ब्रेकफास्ट लिया साथ में दो बॉयल्ड एग ले लीजे उसमें नीवु डालके चाट मसला डालके प्यास डालके और खाईए इसके बाद जैसे कभी-कभी इमर्जेंसी हो जाती हम ब्रेकफास आपका पेट भरता है साथ में एक आप केला भी ले सकती है और ज्यादा फायदे मन रहेगा पेट भी अच्छे तरीके से भढ़ जाएगा तो अगर कभी-कभी इसे ब्रेकफास्ट नहीं बना पाते हैं आप सोबह जीजे भी आप ले सकते हो अपनी ब्रेकफास्ट में इसक अपनी रह जाएगा है ना तो आपको सुबह से चाय कॉफी नहीं पीनी चाहिए चाय कॉफी के अगर आप आदी है इसकी जगे आप जूस पी सकते हो खाली पेट जूस लेने के काफी सारी फायदे आपको मिलेंगे साथ बच्चे को न्यूटिशन भी मिलेंगे इससे मतलब अगर आप दूद नहीं पीना चाहते है तो जूस ले सकते हो जूस नहीं पीना चाहते है तो दूद ले सकते हो लेकिन आपको अपनी प्रिग्नसी में दूद दो टाइम जरू लेना चाहिए सुबह भी एक गलास और शाम को सोने से पहले भी एक गलास दूद आपको लेना हो तो मिलते हो आप सबसे अगले वीडियो में बबाई एंड थैंक यू सो मच